Hello everyone, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे besan ke laddu, बहुत ही सॉफ्ट दानेदार, मुंह में घुल जाने वाले, बाजार से भी बढ़िया। तो perfect measurement और tips ke sath बताऊंगी, तो वीडियो को पूरा देखें। रेसिपी शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब के लाल बटन को क्लिक करें, साथ ही बेल आइकन को भी क्लिक करें ताकि हमारे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं इन्हें बनाना। गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे, हाई फ्लेम पे इसे गर्म कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे आधा कप देसी घी। ये मेल्ट किया हुआ मैंने इसलिए लिया है ताकि आपको perfect measurement बता सकूं। ये 125 ml है। अब हम इसमें डालेंगे एक कप बेसन, आधा कप और डालेंगे तो टोटल डेढ़ कप बेसन डालेंगे। अगर आप मोटा बेसन या घर में पिसा हुआ बेसन यूज़ करेंगे तो उससे बहुत बढ़िया रिजल्ट आता है, दानेदार लड्डू बनते हैं। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लो फ्लेम पे लगातार चलाते हुए भूनेंगे। ये देखिए, बेसन को अच्छे से भूनेंगे। अगर बेसन थोड़ा सा भी कच्चा रह जाएगा तो क्या होगा, लड्डू खाते वक्त मुंह में चिपकेंगे, उसमें कच्चा स्वाद आएगा और वो चिपकेंगे मुंह में। इसलिए इसे लगातार चलाते हुए लो फ्लेम पे भूनेंगे। ये देखिए, इसे भूनते हुए मुझे 15 मिनट हो चुके हैं। इस तरह से इसके लम्ब्स इस तरह से प्रेस करते हुए तोड़ते जाएं और इसे भूनते जाएं। ये देखिए, इस तरह से हमने सिर्फ आधा कप देसी घी का यूज़ किया। आप चाहें तो इसमें डालडा घी का भी यूज़ कर सकते हैं, बट देसी घी से बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। ये देखिए, 20 मिनट हो चुके हैं, बेसन घी रिलीज़ कर रहा है। इसमें एक चौथाई कप सूजी डाल देंगे। सूजी डालने से बहुत ही दानेदार लड्डू बनते हैं। बेसन भूनते वक्त आप इसमें थोड़े से पानी के छींटे मारेंगे तब भी लड्डू बहुत दानेदार बनते हैं, बट आप सूजी डालें, इससे बहुत दानेदार लड्डू बनेंगे। सूजी को भी लगातार 10 मिनट तक हमने भून लिया है। ये देखिए, अब हम गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे एक बोल में निकाल लेंगे। ये काफ़ी गर्म है अभी, तो इसे निकाल लेते हैं ताकि ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए। आप इसे फ़ैन के नीचे भी ठंडा कर सकते हैं। ये देखिए, इसे हल्का ठंडा होने देंगे। गरम बेसन में हम बिल्कुल भी चीनी का बूरा ऐड नहीं करेंगे। अब ये हल्का ठंडा है, मैं इसे छू पा रही हूँ, तो इसमें हम एक छोटा चम्मच इलायची पाउडर डाल देंगे। अब हम इसमें डालेंगे तीन चौथाई कप चीनी का बूरा। चीनी का बूरा डालने से क्या होता है, बहुत ही दानेदार लड्डू बनते हैं। अगर आपके पास चीनी का बूरा नहीं है तो आप मिक्सी में चीनी को पीस कर भी ऐड कर सकते हैं। चीनी के बूरे की रेसिपी आप मेरे channel पे जाके देख सकते हैं, जिसमें मैंने सत्तू के लड्डू जब बनाए थे तो मैंने चीनी के बूरा भी बनाया था। इसे अच्छे से हाथों से मिक्स करेंगे।
ये देखिए, ना ज़्यादा गीला है ये मिश्रण और ना ज़्यादा सूखा है। अगर थोड़ा सूखा लग रहा है आपको तो आप इसमें थोड़े से घी के वन स्पून या टू स्पून ऐड कर सकते हैं, बट आपको बिल्कुल भी नहीं ऐड करना पड़ेगा घी। ये देखिए, इसे अच्छे से मिक्स कर लें। थोड़ा सा पोर्शन इस तरह से फिर हम हाथ में लेंगे। ये देखिए, और इसे प्रेस करते हुए बाइंड करके राउंड शेप देंगे, लड्डू की शेप दे देंगे। चाहे तो दोनों हाथों से इस तरह से बनाएं, ये एक हाथ से भी बहुत आसानी से बन जाते हैं। ये देखिए कितनी इजीली बाइंड हो गया ये लड्डू। आप चाहें तो इसमें थोड़े से नट्स ग्राइंड करके डाल सकते हैं, काजू, बादाम या थोड़े से मगज़ के बीज, मस्क मेलन सीड्स थोड़े से रोस्ट करके इसमें डाल सकते हैं, बट मुझे ये प्लेन ही पसंद है। ये देखिए इस तरह से ये कितनी आसानी से गोल बन रहे हैं। अगर थोड़ा सा भी मिश्रण ढीला होगा तो ये चपटे बनेंगे। ये देखिए लगातार मैंने बेसन को आधे घंटे तक लो फ्लेम पे भूना है, तो ये बहुत ही बढ़िया दानेदार मुंह में घुल जाने वाले लड्डू इस तरह से बन जाएंगे आपके। आप इस रेसिपी को ज़रूर घर पे ट्राई करें। ये दो महीने तक भी ख़राब नहीं होते हैं, इन्हें फ्रिज में बिल्कुल भी ना रखें आप। आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट्स में लिखकर ज़रूर बताएं। ये देखिए बेसन के लड्डू बहुत ही सॉफ्ट दानेदार मुंह में घुल जाने वाले रेडी हैं। आप ज़रूर इन्हें एक बार घर पे ट्राई करें। Thanks for watching.